Hello friends, I am Mona from sub star channel और आज हम बनाने जा रहे हैं homemade chocolate जो बहुत ही टेस्टी है और टेस्टी के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है और बनाने में उतनी ही आसान है और इसका टेस्ट बिल्कुल ऐसा है जैसा हम मार्केट से लेकर खाते हैं। तो आप इन chocolate की रेसिपी घर पर ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन की बटन दबाएँ मेरे आने वाले वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए अब हम chocolate की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। chocolate बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है one third cup powder sugar, one fourth cup coconut oil, one tablespoon cocoa powder जो मैंने वेकफील्ड का यूज़ किया है, three tablespoon drinking chocolate ये भी मैंने वेकफील्ड कंपनी की यूज़ की है, half teaspoon coffee powder, one and half teaspoon milk powder, half teaspoon butter. और अब इसके बाद यहाँ पर मैंने एक बर्तन में पानी ले लिया है, हाफ तपेली भर ली है मैंने इसकी। हमें डबल बॉयलर का यूज़ करना है तो अभी हम ये पानी को थोड़ा गर्म होने देंगे। और अब पानी हल्का गर्म हो जाने के बाद इस पर अब मैं एक दूसरा कांच का बाउल रख रही हूँ। यदि आपके पास कांच का बाउल ना हो तो आप स्टील का बर्तन भी यूज़ कर सकते हैं। बस इतना ध्यान रखना है कि हमारे नीचे का बर्तन ऊपर के बर्तन से छोटा होना चाहिए। और अब हम इसमें कोकोनट ऑयल ऐड कर देंगे। इसे अच्छी तरह से हम मेल्ट होने होने देंगे। और अब हमारा कोकोनट ऑयल अच्छी तरह मेल्ट हो गया है। मैंने फ्लेम बिल्कुल स्लो रखी है। और अब इसके बाद हम इसमें कोकोआ पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल भी लम्स ना रहना, नहीं रहना चाहिए इसमें। आप इसे you spoon की हेल्प से चलाते जाएंगे तो ये छोटे छोटे जो दिख रहे हैं वो सारे अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है ये। और अब इसके बाद हम इसमें ड्रिंकिंग chocolate ऐड करेंगे और इसे भी इसी तरह बहुत स्मूथली मिक्स कर लेंगे। और अब इसके बाद हम इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड कर देंगे। कॉफ़ी से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। फ्लेम हम स्लो ही रखेंगे। और अब इसके बाद हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे और अभी गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिल्क पाउडर अच्छी तरह मिक्स कर लेने के बाद इसमें हम पाउडर शुगर ऐड करेंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और अब इसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। फ्लेम स्लो ही रखेंगे और इसे लगभग हम डेढ़ से दो मिनट तक पका लेंगे। और अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेने के बाद सबसे लास्ट में हम इसमें बटर ऐड करेंगे। इसे भी मिक्स होने देंगे, अच्छी तरह से मेल्ट हो जाने देंगे। और बटर के मेल्ट होते ही हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब बटर मेल्ट मेल्ट हो जाने के बाद गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसे हम इस पर से उतार लेंगे डबल बॉयलर पे से। और इसे दो से तीन मिनट के लिए हम ठंडा होने देंगे। और अब दो मिनट बाद यहाँ पर मैंने इस तरह का chocolate मोल्ड ले लिया है, ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है। इस पे हम पहले ग्रीसिंग कर लेंगे। तो मैं ये कोकोनट ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, अच्छी तरह से लगा लेंगे। और यदि आपके पास ऐसा मोल्ड ना हो या आपको ना मिले तो आप और भी किसी बर्तन में इसे जमा सकते हैं। और अब ग्रीसिंग कर लेने के बाद इस मोल्ड में हम chocolate ऐड करेंगे। तो एक स्पून की हेल्प लेंगे हम और स्पून की सहायता से हम इसमें डालते जाएंगे। इसे पूरा फिल करना है हमें। इसी तरह से सारे मोल्ड्स में भर लूँगी मैं chocolate. में भी बहुत हेल्दी है क्योंकि इसमें हमने कोकोनट ऑयल ऐड किया है। कोकोनट ऑयल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। और अब इसके बाद हल्के हाथों से इसे हम एक दो बार टैप कर देंगे और अब इसे हम पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। और अब पंद्रह मिनट हो गए हैं, मैंने चॉकलेट्स को फ्रिज के बाहर निकाल लिया है और अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक प्लेट ले ली है, इसे हम धीरे से टर्न करेंगे और इसे आहिस्ता आहिस्ता ऐसे पुश करेंगे हम। ये देखिए, बहुत ही अच्छी chocolate बनकर हमारी तैयार हुई है। और अब इसी तरह से मैं बाकी की चॉकलेट्स भी निकाल लूँगी। तो ये मैंने सारी चॉकलेट्स डिमोल्ड कर ली है और ये हमारी स्वादिष्ट और healthy chocolate बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप इसे बच्चों के साथ और बड़ों के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching.